नमस्कार आज इस वीडियो में मैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट जनकारी देने जा रहा हूं हम लोग जिस आइनाइजर में डिल करते हैं मेडिकवा ब्रांड साउथ पुरिया की एक लीडिंग ब्रांड बहुत ही रेप्टेट ब्रांड है सुपर बिल क्वालिटी प्रोडेक्ट इस इंडेश्ट्री में लीडर उस प्रोडेक्ट का जो में कॉंपोनेंट होता है वो होता है आइनाइजरेशन चेंपर जहां पर पानी जाता है और एलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस के माध्यम से इस प्रोडेक्ट में इस ब्रैंड के प्रोडेक्ट में नौ तरह के पानी निकलते हैं तो खास करके इस वीडियो में मैं आइनाइजरेशन चेंपर कैसा होता है इसमें प्लेट्स किस तरह के होते हैं उनकी साइज क्या होती है इसको मैं दिखाऊंगा यह आप देखिए यह है आइनाइजरेशन चेंबर कंपनी का ब्रैंडिंग किया हुआ है मेडिक्वा कोरिया यहां पर नम्बरी किया हुआ है मैनुफेक्ट्रिंग डेक्ट यह सारे डिटेल्स इस प्रोड़ेट के उपर में है और यह है आइनाइजरेशन चेंबर यह नाइन प्लेट आइनाइजरेशन चेंबर है और यहां पर आप देख पा रहे हैं कुछ वायर्स है हर प्लेट के लिए अलग अलग वायर्स है इसमें नाइन वायर्स हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 फुल 9 प्लेट नो प्लेट है और 9 अलग अलग वायर्स देख है इस प्लेट के हम लोग बात कर रहे हैं यह वो है यही प्लेट इसके अंदर है टाइटेनियम के ऊपर में प्लेटीन कोटेड इस तरह के 9 प्लेट होते हैं में और हर दो प्लेट का बीच में इस तरह का का एक filter system होता है इस तरह से यह जूपिट है इस नायंटीनाइंपोई को सूर्स किया गया है वेशको एलेक्ट्रोड साउथ कुरिया की बहुत ही पुरानी और लीडिंग ब्रैंड है बहुत ही सुपर विल क्वालिटी है सॉलिड प्लेट्स हैं आप देख सकते हैं इसको लोगों के मन में बहुत तरह के जिग्यासा होती है जब हम प्रोडक्ट डिलिवर करते हैं डेमो दिखाते हैं अंदर में जब बताया जाता है कि प्लेटीनम कोटेड प्लेट्स होते हैं तो उनको पता नहीं चलता है कि प्लेट्स होते कैसे हैं वो आडिया नहीं कर पाते हैं तो उनके लिए ये वीडियो खास करके ताकि वो देख पाएंगे कि किस तरह के plates उनके machine में है और इसकी जो measurement है इसकी जो surface area है को आपको दिखाना चाहूंगा यह 55 mm और जो length है यह 140 mm आप देख पा रहे हैं स्केल समय यहां पर 140 mm यानि जो full surface area है वो 7700 square mm एक plate का single plate का और इस तरह के 9 plates हैं तो बहुत ही अच्छे quality के सुपर विल क्वालिटी solid plates और साउथ कुरिया की leading brand तो उमीद करता हूं कि इस आइनाजेशन चेंबर के बारे में और जो इसके अंदर plates हैं इसके बारे में मैं आपको कुछ जनकारी उपलब करा पाया हूं और इसी तरह से और भी कुछ technical जो components है technical बाते मैं अलग-अलग वी